हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ भुट्टे के पकौड़े की रेसिपी शेयर करूँगी। जी हाँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आइए फिर आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक भुट्टा लिया है। सबसे पहले इसे छील कर इसके दानों को हम निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से इसके दाने निकल जाते हैं। अब यहाँ पर एक जार लिया है मैंने और उसमें सारे दाने को डाल लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक जार में सारे दाने डाल दिए। अब उसमें चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाला है। अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे, बस ऐसे ही ग्राइंड करना है। तो अब मैं इसे आपको ग्राइंड करके दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल महीन नहीं करेंगे, थोड़ा सा दरदरा रखेंगे। ये देखिए इस तरीके का पेस्ट तैयार होना चाहिए। मैं आपको पास से दिखा दूँ। तो चलिए अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं जिसमें हम सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर मैंने चावल को थोड़ा सा जार में लेकर ग्राइंड करके इसका पाउडर तैयार किया है। पहले ग्राइंड कर लिया, उसके बाद चालन से इसे चाल लिया था तो बहुत ही अच्छे से यह पाउडर तैयार हो गया था। अब इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, जितना भी आपको तीखा पसंद है उस हिसाब से, आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मैं काफ़ी चटपटा बना रही हूँ। मैंने मिर्च, हरी मिर्च को ग्राइंड भी किया था और ऊपर से भी लाल मिर्च का यूज़ किया है। आप अपने हिसाब से मिर्च को कम या अधिक कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर मिक्स करेंगे। अगर आपको यहाँ पर इस टाइम पे ये मिश्रण थोड़ा सा गीला लग रहा है तो आप चावल का आटा थोड़ा सा और यूज़ कर लीजिएगा, और अगर कड़ा लग रहा है तो आप एक दो चम्मच थोड़ा सा पानी का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है। ये देखिए इस तरीके का ये हमारा बैटर तैयार होना चाहिए। तो चलिए इसे अब फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सरसों का तेल गर्म होने के लिए रखा था। तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करेंगे और सारे पकौड़ों को इसमें डाल लेंगे। यहाँ पर मैं सारे पकौड़ों को लो या फिर मीडियम फ्लेम पे फ्राई करूँगी। हाई फ्लेम पे बिल्कुल इसे फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो बहुत जल्दी ये ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कुरकुरा नहीं लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पर मैं मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। बहुत ही बढ़िया हमारे ये bhutte ke pakode तैयार होते हैं। आप इसे शाम को या फिर सवेरे कभी भी बनाइए, सचमुच बहुत ही कम टाइम में बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता आप तैयार कर सकते हैं। आपको ये बहुत पसंद आएगा और आपके घर में भी सबको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है।
तो आपने पहले भी बहुत सारे पकौड़े ट्राई किए होंगे, प्याज के, आलू के, बैगन के या फिर पत्ता गोभी के, पर ये यूनिक सा पकौड़ा आपने पहले नहीं ट्राई किया होगा तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सचमुच ये काफ़ी मज़ेदार लगता है। भुट्टे का ये चटपटा सा कुरकुरा पकौड़ा। तो ये देखिए सेम इसी तरीके से मैंने दूसरी बार भी सारे पकौड़े को डालकर फ्राई कर लिया है। इसका भी कलर बहुत ही बढ़िया आ चुका है। तो यहाँ पर मैंने टमाटर की तीखी सी चटनी भी बनाई है। तो यहाँ पर हमारे भुट्टे की पकौड़े की रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो फिर मिलते हैं ऐसी टेस्टी वीडियो में, तब तक के लिए thank you.